Maharashtra में इस समय रुक रुक कर हो रही बारिश की वजह से किसानों को भारी नुकसान हो रहा है। नासिक जिले में आंधी तूफान के साथ असरखेड़े, मटेवाड़ी, मंगरूलाया समेत कई गांव बारिश से तबाह हो गए हैं। वहीं इस बारिश से खेत में खड़ी फसलों को बड़ा नुकसान हुआ है, खासकर प्याज की फसल बड़े पैमाने पर बर्बाद हो चुकी है। इससे किसानों की चिंता और बढ़ गई है। असल में 30 सितंबर की शाम को चंदवाड़ा तालुका के गांव में भारी बारिश हुई और ओलावृष्टि से प्याज किसानों की फसल पर बुरा असर पड़ा। भारी बारिश के चलते किसानों की आंखों के सामने प्याज की फसल नष्ट हो गई। किसान अब मांग कर रहे हैं कि सरकार इन फसलों का पंचनामा बनाकर क्षतिग्रस्त तत्काल सहायता राशि देने की घोषणा करे। तेज बारिश के कारण स्थानीय किसानों की तैयार फसल बारिश के पानी में बह गई। किसानों ने कहा कि प्याज जो कि मुख्य फसल है, सौ फीसद नष्ट हो चुकी है, तो वहीं अन्य फसल मक्का, बाजरा और सोयाबीन पर भी असर पड़ा है। एक तरफ किसानों को प्याज का दाम सही नहीं मिल रहा, तो वहीं दूसरी ओर भारी बारिश से प्याज की फसल डूब गई। प्याज उत्पादकों को कभी बाजार भाव न मिलना तो कभी प्रकृति की बेरुखी का सामना करना पड़ रहा है। जिले के किसानों का कहना है कि सरकार को उन किसानों की मदद करनी चाहिए जो आर्थिक संकट में हैं। इसी बीच यहां जिले के पालखेड़े और निफाड़ तालुका के आसपास के इलाकों में बादल फटने जैसी बारिश हुई। इससे कृषि फसलों को भारी नुकसान हुआ। भारी बारिश से मक्का, सोयाबीन, कपास, प्याज और टमाटर जैसी फसलें प्रभावित हो चुकी हैं। निफाड़ में अंगूर का सीजन शुरू होने के साथ ही छटाई का काम भी शुरू हो गया। कुछ कटे अंगूर उत्पादकों के बाग भी भारी बारिश की चपेट में आ गए। दरअसल अचानक आए इस तूफान से टमाटर, मक्का, सोयाबीन, प्याज जैसी फसलों में भारी मात्रा में पानी भर गया और बादल फटने जैसी बारिश के कारण पालखेड़ा इलाके में कुछ सड़कों पर यातायात भी बाधित हुआ और जिसके चलते फसलें काफी नष्ट हुई। मौसम विभाग ने मराठवाड़ा के भी कुछ जिलों में बारिश की संभावना जताई है। इसी के चलते अधिकांश इलाकों में किसान बारिश के अलर्ट में हैं। कभी तेज तो कभी धीमी अचानक से हो रही बारिश ने किसानों की चिंता को अब बढ़ा दिया है। Bureau report, market times TV.